पटना लोकसभा चुनाव के दो सीटों पर महज कुछ दिनों के बाद मतदान होना है और हम पहुंच चुके हैं पटना के कदमकुआं थाना क्षेत्र स्थित लोहानीपुर में मौजूद चंदेल निवास में, जहां कुल 130 परिवार एक साथ अपने मत का प्रयोग करते हैं। और ऐसा कहा जाता है कि यह परिवार जिसे अपना मत करता है उसकी सरकार बनती है। हम सीधे इस परिवार के कुछ लोगों से बात करते हैं और जानते हैं कितने लोग हैं आप लोग। कहा जाता है कि कुल 130 फैमिली मेंबर्स हैं।
जी, अभी इस घर में जो करेंट लोग अभी रह रहे हैं वो 130 लोग यहाँ रह रहे हैं पटना में।
जैसी जानकारी हमें मिली है उसके अनुसार न्यायिक सेवा से लेकर हर क्षेत्र के लोग जो है वो आपके घर में रहते हैं, क्या कुछ कहेंगे?
हाँ देखिए, अगर आप बात करने लगेंगे तो हमारे यहाँ जॉब में इंजीनियर्स हैं 24 और न्यायिक सेवा में 4 लोग हैं। अगर आप बात करेंगे फिर आईबी में, आईबी में भी लोग हैं और बहुत सारे ऐसे पद जैसे आप महालेखाकार में देखते हैं, ऑडिट में डॉक्टर्स हैं हमारे घर में दो, तो हमारे घर में हर डिपार्टमेंट से हैं। एल एन मिश्रा में प्रोफेसर हैं, तो हर टीचर्स हैं, अभी संत जोसेफ कॉन्वेंट में टीचर्स हैं, हर डिपार्टमेंट।
मतलब कि हर क्षेत्र में आपके परिवार का झंडा गड़ा हुआ है। चलिए लोकसभा चुनाव पर अब हम बात कर लेते हैं। चुनाव होना है, क्या आपका परिवार एक मत होकर पहले बात करता है और उसके बाद चुनाव का में मत का प्रयोग करता है?
निश्चित रूप से हमारे पूरे परिवार joint family है, जैसे कि आप लोगों को बताया, और सारे बड़े लोग जो हैं जो भी बताते हैं, हम लोग आपस में भी एक मिनी चुनाव करते हैं, मतलब बैठ के बात करते हैं किसको देना है, क्यों देना है, इसके पीछे कारण क्या है। और लोकसभा इलेक्शन में ऐसा होता है कि अगर 110 लोग हम लोग वोट देने जा रहे हैं, 25 या 30 लोग हो सकता है किसी और पार्टी को दें, बाकी जो 80 लोग हैं वो एक पार्टी को देंगे। तो ये मतभिन्नता थोड़ा सा लोकसभा इलेक्शन में होता है। छोटे इलेक्शन में तो ये नहीं हो पाता है, हम लोग एक जगह देते हैं, लेकिन लोकसभा इलेक्शन में लोगों को थोड़ा सा नए यूथ हैं उनको उनके हिसाब से करते हैं।
परिवार में भी लोकसभा चुनाव के दौरान मतभिन्नता हो जाती है।
हाँ हाँ, ज़रूर ज़रूर होती है। सब लोगों के पास, सब लोग पढ़े लिखे हैं, सबके पास अधिकार है अपनी बातों को व्यक्त करने का। अगर हम उनकी बातों से सहमत नहीं हो रहे हैं या उनको हम नहीं समझा पा रहे हैं तो उनको अधिकार देते हैं कि आप जाइए अपने मन से मतदान करिए।
तो देखिए, परिवार के हर सदस्य को यह अधिकार होता है कि वो अपने मत का प्रयोग अपने मन से करे। फर्स्ट टाइम वोटर है, हम इनसे बात करते हैं। पहली बार मत का प्रयोग करेंगे, कितनी खुशी हो रही है?
हाँ। खुशी तो हो रही क्योंकि फाइनली मैं अब जिस पार्टी को देना चाहता हूँ वोट उनको दे पाऊँगा और मतलब कि किसी और के मतलब शैडो में रह के नहीं मुझे देना पड़ेगा वोट किसी को।
किन मुद्दों पर आपका वोट जाए?
According, I think I will vote any party which will develop the youth and the education system of this nation, because uh, there are enough party which can help the elderly people and uh, about the construction of roads and some things, but uh, there are not enough parties which are prioritizing the youth of this nation and the educational things.
जो यूथ के बारे में सोचे, जो बुजुर्गों के बारे में सोचे और देश के बारे में सोचे। हम कुछ बुजुर्गों से बात करते हैं। चुनाव सर पर है, क्या मुद्दा है?
मुद्दा तो मुद्दाएं तो बहुत हैं,
किन मुद्दों पर वोट जाएगा हुजूर?
विकास के मुद्दा और जो मजबूत सरकार दे उसी पर हम लोग का चुनाव जाएगा। मत भी सबका वही, मत भिन्नताएं हो सकती है मेरे परिवार में, लेकिन मत एक ही जगह जाएगा, इसमें कहीं इल विल नहीं।
क्या करते हैं?
बिजनेस करते हैं।
क्या नाम हो?
संजय कुमार सिंह।
किन मुद्दों पर वोट जाएगा?
बस बेरोजगारी पे।
तो देखिए ये परिवार है, साफ तौर से अलग अलग रंग दिख रहे हैं। कुछ बुजुर्ग हैं, हम उनसे बात करते हैं। चाचा क्या कुछ कहेंगे, क्या कुछ नाम हुआ आपका?
अरुण कुमार सिंह।
अरुण बाबू, किन मुद्दों पर वोट करेंगे?
वोट तो विकास है, एम्प्लॉयमेंट है ये नहीं, एम्प्लॉयमेंट तो खत्म हो गया है यहाँ से, ऐसा है कुछ
तो आखिरकार कुछ तो मुद्दा होगा आपके मन में।
वही विकास और।
विकास के मुद्दे पर वोट करेंगे। देखिए महिलाएं हैं, कहा जाता है कि नारी शक्ति का खासा महत्व होता है और खास करके लोकसभा चुनाव के दौरान की अगर हम बात करें, क्या कुछ कहेंगे आंटी, क्या किन मुद्दों पर वोट करें?
हम हैं विकास के साथ और विकास चाहते हैं और साथ ही हम महिला महिलाओं का सुरक्षा और शिक्षा सब हो। हम वैसे सरकार चाहते हैं कि जो हमारे समाज का समाज में स्त्रियों का उत्थान करे।
पर आप ही के घर के बच्चे कह रहे हैं कि बेरोजगारी के नाम पर वोट करेंगे, तो आखिर मत की भिन्नता तो हो जाती है, फिर कैसे फिर मन मिला पाते हैं?
<laughs> वो तो है, लेकिन अपना भी तो एक मत होता है ना, वो तो देना ही चाहिए। है।
अपने मत का प्रयोग करना चाहिए, बहुत बड़ी बात है। कुछ और महिलाएं हम उनसे बात करते हैं, किन मुद्दों पर वोट?
विकास के साथ हमारा वोट जाएगा और हमारा देश जिस तरह प्रगति की ओर बढ़ रहा है और उसके लिए हम चाहेंगे कि हमारा देश आगे भी प्रगति की ओर बढ़ता रहे, हमारे बच्चों का भविष्य सुरक्षित हो और महिलाएँ सुरक्षित हैं, महिलाओं की शिक्षा की तरफ ध्यान दिया जा रहा है। महिलाओं को का जो अधिकार दिया गया है वो हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है।
अगर महिलाओं की जॉब, क्योंकि देखिए आपके परिवार में जॉब से जुड़े हुए लोग ज़्यादा हैं, न्यायिक सेवा से लेकर हर क्षेत्र में लोग हैं, तो महिलाओं को लेकर जो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ की बातें कही जा रही हैं उसको लेकर क्या कुछ कहें?
महिलाओं को जॉब मिलना चाहिए। महिलाएँ बहुत आगे बढ़ी हैं। मैं खुद टीचिंग जॉब में हूँ, मैं Saint Joseph's convent high school में टीचर हूँ और हमारे परिवार में इसके लिए कभी रोका नहीं गया है।
महिलाओं को बढ़ाने वाले और पढ़ाने वाली सरकार को चुनेंगे, क्या कुछ कहेंगे, क्या है आपका मत, किन मुद्दों पर वोट करें?
जी, हमारे घर का जो बड़े बुज़ुर्ग कहते हैं उन्हीं के अनुसार हम लोग।
सदियों से ये रीत चली आई, घर के 130 लोग जो हैं एक साथ पहले बैठते हैं, जैसे कि भैया ने पहले भी कहा था कि चुनाव से पूर्व घर में चुनाव पर चर्चाएं होती है, वो क्या होती है उसके बारे में थोड़ा बताइए।
जी।
जी, जो बड़े लोग राय विचार करते हैं।
बहन जी, दीदी कैसे होती है चर्चा? घर के सारे बुजुर्ग एक साथ बैठते होंगे, सारे भाई लोग एक साथ बैठते होंगे, सारी बहनें एक साथ बैठती होंगी।
सब सरकार के कार्यों को गिनवाया जाता है, किनके कार्यकाल में कौन कौन काम हुए, फिर उस पर निष्कर्ष निकाला जाता है, उनकी कमियों को दिखाया जाता है, फिर सब एक मत होकर वोट देने जाते हैं।
तो ये देखिए चंदेल निवास का पूरा परिवार है जो पूरी तरह से जागरूक है और कहता है कि चुनाव से पूर्व ही सबसे पहले हमारे घर के बड़े बुजुर्ग हमारे साथ चुनावी चर्चा करते हैं और उसके बाद एक मत होकर हम सभी 130 परिवार अपने मत का प्रयोग करते हैं। नीरज त्रिपाठी, News24 पटना।